आपके आपके चाह सब्सक्राइब, अपला या अपवर्ती चाह जो अपला बेसिक मोटिव है आपता चाह आप ले अपला सेशन चाह ऑके सो अपकमिंग एग्जामेज चाह आप पर आपके अपके निक्ती बीस्केशन करता है तुछी अपने एक बेसिक टेखनिक शिकोली ले आहे काई बराशा मुलादना ती एक रिपीट करतों पार्च मिनेट पदे आणि मग बाठी डिटेयल करने दो या तो कुटला पने MCQ एक्जाम तर चांगला स्कोर करें चाहिए तर तेचा करता एक सिंपल टेक्निक है आता त्यातली काई ट्राइपन के लिए काई मुलादनी बरूबर इंताक्ट तो ही आपना अनुबो शेर करूं काई होता कि आप लेला जेवा आप मेदे तुम्चा जेवा पहिला काम का गा रहे था शगे क्वश्चन अनि तेचा ओप्शन बगत जाए चे बरूबर ए चुके येता है नहीं येता है नॉट अ मेजर इसू पहिले पाचते दहा मिंटा तुम्चे चारीस प्रश्ण परभून जाले पाए तो एक प्रश्ण वाचायला नी बगाएला मुझन दहा सेकंद लगता है अपले चारीस प्रश्ण बगाए चे बरूबर तो एका मिंटा जर आपन विचार केला तो सहा प्रश्ण अपले होता है ठीक है ना अपन दहा मिंटा है एक्टम एग्जाक ताइम दरी पकड़ ला ता काई प्रश्ण आता आशे असना रहे पा तो सहा पात सेकंद आगी दहा सेकंद बगल तागी फंदरा सेकंद बगल आगना रहे तो नौट मोर दैन दैट करंद दे प्रश्ण चोटे चोटे टे मख एकदा तुमची चाहीस प्रश्ण वासुन दाले पहले पात्टम है मिंटा का म सगयत पहले एक ते रिवस दा क्यों पहले पसुल परद शुरुवात करा आणि जे जे गंफर्म अंसर्स माइं ती है ते फटाफट फटाफट क्लिक करून गयाएची ठीके मक काया कराया चे याट नहीं त्या एक सिंपल असी पद्धत जे लपन्तो एलिमीनेशन टेक्नीक काया ही इक अधा क्वेस्चन समगा आले है तो टे या ग्वेस्चन लाओ चार अप्सों गिल लेट, और चारी कन्फ्यूस करनारे आयत आसदरी वाटता थासुल, तरी सुद्धा त्या चार मदले दोन हे शंबर टक्के आशास्ता, जैसा बिल्कुल त्या प्रश्णाशी संबंध नाई है, तर मख, आशे जी दोन प्रश्णा आपनेलाथी त्या साप कराएता, ओके, सो आता का है उता, या इलिमिनेशन टेकनिक मुझे, तुमच्या माइन मदले कन्फ्यूजन जे आहे, ते एक चांगले परामणत रेडियूस जाली ले, ओके, सो आता चार ओप्सों सा जेवा आपन विचार करतो, तेवा प्रॉबैबिलिटी आपली 1, 4 ते, मंजे का है, चार पे की, आपन जोपन सिलेक्ट करना रहे, तेचा मदे 1, और 2, और 3, और 4, जर अंसर 3 है, मी वन क्लिक करू शब्तो, 2 करू शब्तो, 3 करू शब्तो, 4 करू शब्तो, हैना, मंजे चार अतन माद एक उस प्रॉबैबिलिटी है, पन जेवा मी दोन इलिमिनेट करून टाकतो, ठेवा मात्र, माजी, आतात्मुच्या भाषेत, साध्या भाषेत, सांगाईची दाला, तुक्का माराएची, हैना, काहितरी, आशे शब्दवा पर दोपन जेला, की बंडल मारली, तुका मारला, लख, ट्राय कुरू नालो, सर, आसा काहितरी टापू नालो, माला लखी नंबर टीन होता, मोन में सगे टीन टापू नालो, एना, और वाटेवर आसा काहितरी मुल करतात नेमी, सो हे जे आपन करतो, हे करतानना, आपनेला काया लक्षे टेवाएचे, कि पहले ते दोन बादूला काड़ाईचे, आनिमा के टेवाएचे, तुमां यह चा नाइ, तेचा मदे पहले हे टेक्निक वाप रहेचे, मक, दूसरी गोष्ट, आता यह दूसरी गोष्ट यह परतको मला, कि जे MCQ आता अपन सौल करता है, यह चा मदे आता खूप सारे मुल कॉपी करता है, करू नका, आसा सांगाय चो मी शिक्षक मुनों, पन मी आता ती सां वर्ड ना होती, ती सोपी होती, एट्वाज रिलेजेट टू बेसिक, आता यह दे प्रश्ण मी ज्याजा मुलान करना फिड़ता है, यह दूसरी बेसिक वरती आउलंबोन होती है, आनि बेसिक कोणाला माईती है, जे नी घोष्टी चप उस तक सम्जुन तुम्सा थेरी व मदाये, आपले आप मदे, आपन जे तुम्हाला टेस्ट दिलले आहे, तया टेस्ट मेदे तुम्हाला युनिट वइस आपन दिलेला आहे, युनिट वइस तुम्हीं आटेंट करा, ते आटेंट कर आ cua तेंटorns चेंचे तुम्हाला बेसिक क 완i, काई प्रश्ण, एक सॉव प्रश्ण रिपीट अस्तिट एकाद दोन प्रश्ण चांसेस मेभी रॉंग जावु शकता। करंकसा असता काम करता ना तीनचे साठ प्रश्ण पात असतान ना एकाद दोन गोश्टी ओवर लोग इकड़े इकड़े होँ शकता। बट आधर वेर रॉंग बाकी चाहर थी अंडीड परसंट्यवस्तीओं तुमी तया प्रव्दतीने टेख करुण ठिवा। सम्धा तुम मालन एकन निवेरिकल आला अने एंगलीस फॉर्मूला हुरत आह.. के हापणी तेड क्वेशन बन डूलो ओधा which of the following is English formula okay तो तुम्हाला दर English formula perfect मैती है तुम्हाला जी numerical आले English formula तो त्या formula मदे फक्त value ठाकाई ची गोस्त होती तुम्हाला आंसर में ना रोती मंजे मी तुम्हाला दर English ता दिलेला है English formula ता question तो त्याच्छा basis वरती हाग question आसा याई छायो जी आसा आला getting my point so आपलेला जो point आपन गेतो है जो MCQ आपन पातो है तेचे शी related point थोड़ीशी माईती आसा आला पाई जी okay then and then तुम्ही इलेमिनेश तेता करू शक्ता आणि त्यास प्रमणे आवतें एक करू शक्तो आता खायो तो तुम्ही आप्यस नी जालेला है तो तुम्ही काय करायाल पाई जी तो तुम्हाला टेस्ट चे तीन-तीन आटेंट देरेले okay आणि त्या आटेंप्ट मदे तुम्ही ते बरोबर करूं-करूं ते चा मदे काय करायाचा है कि मैक्सीमूम विडाती सोडवाईची है प्लस कम्बाइन टेस्ट करायाची है ती टेस्ट जालेना तर लगेच अंसर्स बगायाची है आसन अंसर्स बगन गर्जेचाच आहे का गर्जेचा है? कर तुम्हा माइनला ते फीड होता आशा टाइपचा प्रश्णाचा आशा टाइपचा उत्तर है तुम्हा अंदाज घेनेची कापासिटी वाड़ती साधरन बोरोबर अंसर आवा तुम्ही क्लिक करना जरी तुम्हा ते आवेस आठोला नाई तरी तुम्हा जो अंदाज असे दाट इस नियरली करेक्ट आणि देर आर चांसेज की तुम्हा आंसर करेक्ट चाज यह मणों ही प्रैक्टिस करना खुब गर्जेच है ओके मग आता हे जला हाउ टु डील विद दे एक्जाम आता जे टॉपिक्स आपन इथे पाइले तुम्हा दो पहला आणि दूसरा चैप्टर आहे येर चांसे तो डील targets तुम्हे स्टीट इस्ट्स्रुक्षर हमें मेहां तो स्टील स्ट्शर मेह जे जह commonly वीचारले दाना रिघकास्जाद कि आठे अच्छा जह काई निम्मेरिकल स्पाइलेट थे निम्मेरिकल मधे आपलेदा किती टाइप चे connections करताना काय क्या दरना खराओ लाकिल हे सगण फार्मुलेट हे चे काय आस्थी मध वेदर इट इस कॉरैक्ट और नॉट आंसर खाली दिएले प्टी की कारेक्ट और नॉट तुम्चा एक सिंगल शियर क्याल्कुलेट कराई चाहिए और सिंगल शियर करता तुम्हाना VDSB चा फॉर्मुला थिती दिलेला तो आता यहाँ पॉइंट वरती कशे प्रश्ट बनू शक्ता तुम्हाना सांक ले पहिला प्रश्णों, what is the formula for VDSB second, which of the following is the correct answer for single shear which of the following is not correct आणि तुम्हाना VDSB, VDPB आणि तुम्हा वी जो टेंशन सा तो दिलेला है आणि एक साउता चुकी ता formula दिलेला है तुम्हाना त्यावे से तीनी फॉर्मुले मां इत पाई जे के तीन बरवर है आणि त्यातला हाएक चुक लेला है इचा पिच्चा पूर्जा काई यू सब्तो which of the following term gives the stress in the following formula आणि मा वीडिपीपीजा फर्मुले लिले आणि मते चा दिले Fy अपॉन रूट 3 ब्राकेट मदे A N N N आणि खाली ओप्शेन दिलेले Fy रूट 3 A N N N मा आथा तुम्हाना त्यातनो उड़कता आला पाई जे कि Fy मंजे stress yield stress बदल बोलता है मांजे का है त्या फॉर्मुले अ मदेले Fy चा अर्थ अपन आपनेला चादरन ता महिती पाई जे आथा टेंशन गिव लखा मी एक प्रश्ण किती प्रकारे विच्छा रता ये तो तुम्हाना सांगतो है मांजे जेवा अपने एक प्रश्ण दिला विडिपीबी चा थेवा विडिपीबी वरती काय काय विच्छा लदाव शबता आता ये चे बेक्षा हाईयर लेबल आता काय दलबगा पहले चात रिमेंबरंस लेबल होता रिमेंबर काय है डू यू रिमेंबर दा फॉर्मुला विडिपीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीबीब having connected by 2 volts of 20 mm diameter अन्दिला तुम्हाला काय काराइचे तुम्हाला VDPP चा फर्मुला वापुरू तो दीजिरो काड़ून तो तुम्हाला तेचा पूट कारून क्याल्सिवर की आंसर काड़ाइचे विचिस वन स्टेप अंसर ओके तुम्हाल ते आंसर पेकी टेक देयाइचे नो इ वापुरा औरम क्योंगे तुम्हाला तुम्हाला ने स्टिम्हाल ताम remembrance ची ओके अनलेटिकल है हाँ दोगी चे माहिद ची गरवस पड़ते शंबटके पड़ते शो अपन डेफिनेटली तेचा औरकी लप्षे ठेवलास पाई जे पन अनलेटिकल दर आलत काय कराईचा मणुं आपलेला तेची तैयारी पाई जे अधा एकाच कोत्ता question पन तेला कित प्रकारे मी वीचारों दाखल साथ ये साथ प्रकारे तेला वीचारों मी तुमाला गुमोन धिरों वीचारा वीचारा पर कराईचा त्याओड एकाचो तो VDPP is equal to Fy upon root 3 आणि कुट्ट्रा जेना खाली कोना अस्तो ग्यामा Mb, okay, क्यों ग्यामा M1, क्यों ग्यामा M, का है, तैचा खाली आपन वापर ना रहे, ते का है, विची कुंती पार्चन वेक्टर अपर तो, का वापर तो, तेची वैलिव का है, तोटे चोटे गुष्टी है, यहादर इनिशिली दर आपन पाउन गेट लया, तर आप Okay, now, यहाचा नंत तर, फुड़े, चेवा आपन यहाचा देतो, स्टील स्रक्चर सुलना रसीसी मदे, तेवा रसीसी मदे, तर बर्यापिकी कॉश्चन जे, ते स्टेप वाईज है, तो तुमाला एका स्टेप चा नियूमेरिकल्स कशी है तील, अनि किती है तील, यहाचा पर देला ही सामक्तो, माला उटता फोड़ा था, वीवेक चा की फोड़ा था, के तेला प्रशन होता कि, आप तेला किती परसंट नियूमेरिकल्स कशी है तेला किती परसंट थेरी चा बेस वर कियती है, जो एक्सक्टेशन से, जो माक्च्या, MCQs मेंदे रिपीट दा लिए जो माक्च्या, MCQs मेंदे रिपीट दा लिए, तेचान उसार 30% नियूमेरिकल्स अनि 70% थेरी बेस क्वेशन सुके, जो तेननी सडनली यावैस काई चेंज के ला आसे, तो वी विल हाव तू सफर, पन जो आप लेला एक अधा पॉइंट समझ लेला है, तो तेया जो आप लेला काई फरक पड़तों? और और और, तो आट इस पॉइंट ऑप टाइम, आप लेला फटर काई कराएचे, आता तुम्ही एक जीवसे एक जीवसात अभ्यास करणा रहे, आता इते उपस्टित काई लोगों के जिवाजा कड़े क्लास ला होते, तेन चागड़ी वीडियोस है डारेक्ली, तो तुम्ही वीडियोस थेरी पार्ट जो एतो पगुण गया था, नियूमेरिकल सग्रा सॉविंग जाए, तो सग्रा पाईलर स्पाई जा सका है नहीं, पन जी थेरी पार्ट अपन जे गेते ले, ते पाउन केवा, एक एक दोन दोन नियूमेरिक कारण जेवा, तुम्हाला, MCQ मदे एक दा नाव वीचार न देले, ता प्रश्न वीचार न देल, ते वाद तुम्हाला पाईले तो प्रश्नस कालड़ा पाईले, most of the time, MCQ मदे जो इस सग्रेत मोटी गफलत होते, ती आशी होते, कि आपले लेमका काई प्रश्न वीचार ल ठीच वादो प्रष्नार रहना, मैं या प्रष्न वीचार पॉयंट जो साथ प्रश्नं गोंधा तुम्हाली क्यों सुर्णा pretend. आधी पसुन सांगा दोतों मी बर्यात पुलन नाई जिवा चर्ची ता विश्य दाला तेवा सांगेद ले कि आगदी सहर्ज नस्त पन काई दलो त माक्षे सेमिस्टर ला टेननी पेपर इक्के सोपे काडले कि वह सगय लोकन वाटर लागन सब्सक्राइब करें तो अधा आशे काई सोप्ट्वेर से क्यों आशे काई अवेलेबले एनडियू टू आप अधिशियल इंडिलिजन्स की तुम्हाना सगयन ये नारे प्रश्णां चे दूसरा रिपिटेशन उन्हां सुधा ओड़े तुम्हें जे मित्रा स्टील का आवलेस तो दोन मित्रा शिदरी बसले तो एंटारली डिप्रेंट प्रश्ण पेपर कु वन अन अंधर होई अधा त्या आपले आप मधे सुधा है माजे सारक्या चोटू शे इंस्ट्यूशन चे आप मधे यूँ शक्त तो इस इस रियली for MSBT to produce different paper for all different people. आजी बत नहीं, तेन्ची मेनत कुटे number of questions बाढ़ले, तेन्ने येवेस मेनत गेत्री तेन्ने येवडे questions बैंक करूं क्यों लिए, की तैच अतना काईपन यूँ शक्ता, आपन पन आपने साइड नी एके लिले, पन मुक क्वेस्ट्यं सा फॉर्म बदल्ला, मंजे ये तेन नहीं है, आसा नहीं है, ये तुमी लक्षाद गया, आणि आपन या प्रत्य पॉइंट ला, remembrance, understanding, आणि analysis, या तीनी पॉइंट नी बगायेचा, आणि मुक कुडे जायेचा, तरस ते शक्त्या है, ओके, सो, और एनी डाउट, तुमी आता मला विच्चरू श तुमी या प्रत्य नहीं केला, तुम्चो फट्टा पट्टोई, तुम्हाना माजा करना काया आपक्षिता है, एक आपक्षा सोडून, आता जे रेगुलर एतन नम आईती है, कि पेपर चा टाइम ला मी काईच मदद नहीं करा, तो जे नवी ने तैंचा करता, शांगून पेपर चा टाइम माजे करना, एक्जाम तुम्ची है, एक्जाम माजी नहीं, तुम्ची एक्जाम तुम्हाना मुवारक, मी पास कोड़ून दालो, मी धिग्री दालो, मी लेक्चार दालो, तुम्ही तुम्ची एक्जाम देया, तुम्ही पास हुआ, तुम्ही पास हुआ, वित्रिक ता काई डौट से, अमी काई सर रहवाचा, तो अमाला हा पॉइट ने समझ लेला, तो पॉइट ने समझ लेला, so that I can just tell you, or I can summarize it, okay, तो काई डौट हैल, तर एक एक करून अपन शुल्डंट शला में विजारतो, आणि तुम्हाना काई डाउटा सेल्था तुम्ही विचारू शक्ता क्रांथी स्वर्णार डाउट मोनिका नाई सर्था नाई मुस्तपा नाई सर सचीन नाई सर ठीके विवेक नो सरकाई डाउट नी ओके विपीन विपीन आवाज एचो बिटा एके समाव नेट को नेक्शन असल काई हाँ आता जैचकड़े डाउट है लास्ट तो शिरेश काई विचार आईचे ते चर्थे विचा फोड़ सा क्लियर आजुन मोठे ने विटा अच्छा थेरी नए लख्षत ले ले लिए जी तो पहला पॉइंट है तो आपन कार्टो stress per meter length दूसरा पॉइंट है तो दूसरया calculate खरू शक्तो तेची लेंथ या तीन प्रकारची निमेरिक लारी तीन पद्दधी चे काम अपन तेचा मदे के लिए होती है okay I will just go to the theory part once again wait a minute some questions will be like कि तुमाला दा फिगर्ज दाखले आसती लानी तुमाला विचारला दाइल की हे काया है कसा है और अल्डेट okay welding connections okay so at the welding connections मदे आपना हो तो welding connections मदे ज़र आपन पाइला तेची थेरी टोटल दर डिसकस कराई छी घरली तो सग्यात पाइले आपन दोन टाइप चे वेल्ड पाइले होते है एक होती बट वेल्ड एक होती फिलेट वेल्ड आपने पाइला ही बट वेल्ड है बट वेल्ड में देखाए दना टू प्लेट्स प्लेट बन और प्लेट टू दे वर कनेक्टेड लाइक आमने सामने तो आपन बट वेल्ड मतलग होता है तो तो आपने आपने बट वेल्ड वेल्ड प्लेट वेल्ड वेल्ड आपन जनरली लाप जोंट के लिए किवा नाइनटी डिगरी जोंट के लिए कि वाह से के लिए कित्रे आपन बेसीकली वाप पर लेवते हैं बढ़बर आता बगा इतले बसले एक पोस्चन मना दितों वेर इस फिलेट वेल्ड यूज़ अमोंग्स दो फॉल्लइंग केसे इन अलब जोईंग इन अबर्ट जोईंग इन पर्पेंडिकलर और बोथ एंसी ठीक है जाला माइटि ए फिलेट वेल्ड का है तो ज एंसी तो चॉइस करें ऑके इनकन का इतरी सा उप्शन है एंसी नसे लाने आंकन का इतरी साउथा दिला से ओके आसे विचारल जातकरी करी टीनी ओप्शन बरवबर है पन एक्जक्त कुटलाए परफेक्ट कुटलाए के देभिनेशन लीलास सील आने विचार लासे से स्क्राइबसाम के नहिए टोची संस्क्त accreditation can be साइब इस दे पर एंसर इव देखनेस आप देखनेस आप द प्लेट इस टेन एम वाट शुट बेड़ जार विचार ने अले अट आप टेबल आपने लग्षाट पाए ले इस आपने लगाए कि वर्याज दा मुलग जे आहे तुमीजे शोता हा तर्थे शोता ना कोके आथा वे एक ना परमेश्वराची माफी मांपतो तुमाला कॉपी कशि कारे चीशिकोतो है पन त्याचा पिक्सा जासता अक्ताल कशी वाप रहे जी हे त्याचातल महत्वत वागे जर तुमाला साइद ओपद वेल्ट बगतर विचार ले तो तुमाला एम आयती पाईज है what is the minimum size of the weld for 12 mm plate okay आणि तुम्च्या MSBT करना प्रश्णा आला कि what is the minimum size of the weld for 16 mm आता काया है दलो तुम्हीं गूगल मदे टाकल what is the minimum size of 12 mm plate तुम्हाला प्रश्णा आला size of the weld तेवा तुम्ही पटकर या टेबल कडिया तुम्छी साइस चेक करा प्लेट ची काय दिले लिए आणि तेचा नुसार मिनिमम वाला ओक्षन चोईस करा ना पाच एनारे की सा एनारे बरबर 12 अमसेल तेवा पाच ओक्षन हा करेक्ट चस्तर है 15 अमसेल साँ उक्षन हा करेक्ट चस्तर है तो आप्रश्ण घुमोन क्या प्रश्ण मारे चेंज करने किती सह दे अनि किती ते इमीजेटली आतकाईवील तुमी टाकला क्षें 12 अमसेल लिए ने तुम्हां पुटे आइवेलेबल अथ नहीं है आणी ये साफ पोट है का गूगल वर आज नहीं ती सगरी माईती है तो तुम्हें नहीं टाकनार का गूगल वर सकते तेचा format तुम्हाला दमला नहीं keyword तुम्हाला दमला नहीं हा तेटला base score है ओके जेवा त्या question मदे महत्वा चका है तो पॉइंट आका अणि तो पॉइंट आकले उर तुम्हाला सर्च होना रही है तर सच आपन साइज ओफ वेल्ड मदे दर पाइला तर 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 चावदे दोन प्रकार के लिए स्क्वेरेज साथी आनि रॉंडेज साथी तर चीजी तिकनेस जिया है कि मैक्सिमम साइज आपन कशिटीपाइन करतो ते आपन बगितला होता है स्क्वेरेज मनझे का है तो प्लेट चाएज हां स्क्वेर होता है तो प्लेट चाएज स्क्वेर असता ना अपन तेची वेल्ड कशी करतो अनि जर आय सेक्शन सारका रॉंडेड असे तो एक वेल्ड करतो आपन वेल्डिंग करतो ती कशी प्रवाइड करतो ती कशी करतो याचा आटेबल होता आपने जिजुने वीडियो जेते तुम्हीं पभून गया ये लोकान निकड़े आहे तेन नी तो तुम्हाल ते पटकन लक्षा चूनले सो इथे तुम्हाला है स्पेसिफिकेशन जे आहे ये स्पेसिफिकेशन वाचून खेऊना चाहे का करन यातलकाई पन वीचारना रहे बरबर आता जसमी मतलग तुम्हाल तुम्हाला है का बनता है तो तुम्हीं किती किती आप्वैस करना है कुंता-कुंता प्रश्ण पाठ करना कुंता-कुंता सर्च करना गेटिंग अप्टिंग पॉइंट तुम्हाला बस तुम्हाला अधी मतला कि तुम्हाला सग्यात बेसिक काय करा लागेल तो सग्यात बेसिक पहले शोदावल आगेल कि वहा प्रश्ण नेम का कुंत्या पार्ट मदे आहे मनुन त्या भनगडित्म पढ़ता जेवड़े येता है पहले टार्गेट काय ठेवाईचा कि 15 करेक्ट प्रश्ण आपनेला अटेम्ट कराईची आता यहां एक्जाम मदे जे लोकान सा प्रॉब्लम होई लुके तर करना है बैकला आले सब्जेक्ट तो पुर्चाइच तरना थेरी देएचे थे लुके अब आशिवाइट परश्टी जेए थे पसले तेंची कोने चेनर ने नहीं ओके दिस आइम शूर पन ज़र आले तक अधि वीडियो जे में तुम्हाला रेडी वीडियो प्रवेड करना मी तुम्हाला सेमी लाइव शीक्वेल अगरे या सोड़ना एक मिन्टा करता पन मद तो त्रास वाडना रच्छ ना तो इस ओल्वेज बेटर कि 15 प्रश्टन पाई ले करेक्ट अटम करन गेएचे आणि मद तुम्हाला प्याद कर रहेचंगा तो कराएंड़ करता इसा ना bik या तो निमिरेकल पाइंट उम्हाला र्ल्ठ पाहटे थे तुम्हाला संपूर्ण गनीत सोडवाईला येनार नहीं तुम्हाला फक्त आणि फक्त जे मुख्य पाट है ते वड़ात सौल कराई जाए एक फॉर्मुला एक स्टेप किवा आरपार्त दोन स्टेप करून पुड़े तुम्हाला फॉलिंग सिक्षिन अर्विंफोर्स अंडर इंफोर्स टा बैलेंस सिक्षिन हे ओखा बना एक्स्व अनि एक्स्यु उप्यागी नहीं चेक कर रहें रहें अनि यु आउन फॉर्मुल्यु जे तुम्हाला फार फारत तीन स्टेप परम्ताच्छी गनीत तुम्हाला सॉल कर लें नहीं तै शेबक् आपके, सोब्फूली तुम्चे सगे डौट्स क्लियर जाले असतील, ओके, रिविजन तुम्चे अक्र साइड नी कराई ची होती, मी बटला होता कि तुम्ही काहितरी बात्सुनिया करूं या मंझे तुम्हें डौट्स हेतील तुम्चे डौट्स आपन याच्छा, तुम्हे प्रश्ट को रूंदा पुले तुम्हें तुम्हें नहीं तेचा करता मिया है कि तुम्हें पूम्हें पूटे आपने सेशन खंबू है और फॉडियो आता हैं आपने इके डिस्कुशन के लिए यह मीट्या है अप्लोड पुरूंग देले 10 मिंटा चलो फिर बेस्ट अप्लोड कुमाला सगयानना चांगले एटेंप्ट करा एलिमिनेशन टेकनिक जी अपन सुरुवातीला डिस्कुस के लिए तेचा वर ती लग्षे ठेवा ती वापरा तो के आणड एवरेथिंग विल बी फाइन उद्याचा तुम्चा जो हे राइल अटेंप तो एकदम बेस्ट राइल जेन्नी जेन्नी आते लेक्चर आएकले चन्ना सगयनना आदीचा आनुगो हे एना काई लोग कन्ना मी मदलत संगला जाइल ता संगला ज्वाकर तो उद्याचा पेपर संगला हे तुम्चा डन